हेलो वेलकम बैक दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Rahul video point. ठीक है दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं दोस्तों serise board के विषय में, ठीक है, कि serise board कैसे बनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो हमारे इस वीडियो को आप पूरा देखें और अंत तक देखें, जिससे आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा कि serise board कैसे बनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, और हमारे इस यूट्यूब चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, ठीक है दोस्तों, और बेल की घंटी को ऑल पे सेट कर लें, ठीक है, और दोस्त यार के साथ शेयर भी कर दें, ठीक है दोस्तों, जिससे हमारा जो भी वीडियो आएगा वो आप तक और आप तक आप लोगों के दोस्तों तक पहुंच जाएगा, ठीक है, जिससे आप सीख के बहुत अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं, अपने एरिया में काम कर सकते हैं, ठीक है, या कोई भी घर का उपकरण या कुछ भी हो तो आप इस बोर्ड के माध्यम से, इस तरीके के माध्यम से घर का जो कुछ सामान चेक करने का है तो आप उसे चेक करके आसानी से बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं, आपको सिखाते हैं आज कि हम लोग serise board कैसे बनाएंगे। ठीक है, ये देख सकते हैं आप, हमने लिया हुआ मॉडल चार बाय चार का मॉडल का बोर्ड है ये, ठीक है, पीवीसी बोर्ड बोर्ड है, और एक हमने एक ये होल्डर और एक लाइट लिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि ये छोटा बोर्ड है, बड़ा बोर्ड अगर जैसे रहेगा आपका तो इसी में अटैच जो होल्डर आता है उसको आप रख सकते हैं, ठीक है, होल्डर अटैच वाला। तो इसको हम लोग खोल लेते हैं दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं खोल, ये मेरे पास पुराना था पड़ा हुआ, तो हम इसी में से आज हम लोग आपको बताएंगे कि serise board कैसे बनाया जाता है। ठीक है, चलिए देखते हैं। ये ख़राब था तो खुल नहीं रहा था नट स्क्रू, इसकी वजह से हमने इस तार को लगा हुआ रहने दिया। ठीक है, चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाएंगे। तो साइड कर दिया हमने, एक तार ले लेंगे हम दोस्तों, ठीक है, एक ये तार ले लेंगे हम लोग। बहुत ही सिंपल है, आप बहुत आसानी से इसको बना सकते हैं। वीडियो को पूरा देखें, वॉच करें, ठीक है दोस्तों, आप आसानी से बनाना सीख जाइएगा। ठीक है, एक छोटा सा और टुकड़ा तार ले लेंगे, ये देख सकते हैं। ठीक है, हमारा ये जो रहेगा दोस्तों फेज वायर रहेगा, फेज का कनेक्शन हम इससे करेंगे। ठीक है, स्विच के माध्यम से हम इसे फेज कनेक्शन कट करा के सॉकेट में देंगे। ये हम इसे टाइट किया, ठीक है, ज़्यादा टाइट नहीं करना, ज़्यादा टाइट करने से आपका जो स्विच है, स्क्रू है, वो ढीला हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए इसको भी हमने टाइट किया, प्रॉपर तरीके से थोड़ा अच्छे से टाइट कर ले, ठीक है। एक सिरा हमने यहाँ पे दे रख दिया है, ये हमने इस सॉकेट को कट कराएंगे। फेज यहाँ पे डाला, फेज को कट करा के सॉकेट पे देना है, ठीक है दोस्तों। आप वीडियो को अच्छी तरीके से वॉच करें, आपको पूरी तरह से जानकारी मिलेगी, अच्छे से आप काम कर सकते हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। इसे भी हम अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। serise board बहुत ही अच्छा बोर्ड है, ये बहुत सारे उपकरणों के लिए काम आता है। अगर आपका फैन उनका कॉइल वगैरह काम करते हैं तो दुकान में आप इसको अच्छे तरीके से रख सकते हैं, है ना। इसके थ्रू से आप सारा काम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अब इसमें क्या करेंगे दोस्तों, ये जो हमारा लाइट है, जो होल्डर हमने लिया है, ठीक है, होल्डर हमने अलग से लगाया है क्योंकि इस पर जगह नहीं था होल्डर लगाने के लिए, इसके लिए हम अलग से लिया है। तो एक होल्डर का वायर जो हमारा रहेगा, एक जो होल्डर का वायर रहेगा हमारा, ठीक है, ये हम डायरेक्ट ये जो सॉकेट है हमारा, ठीक है, एक सिरा जो सॉकेट का बचा हुआ है, इस पर हम इसको लगाएंगे, ठीक है। ये चूँकि यहाँ पे पहले से था तो हम इसी में टाइट कर देंगे, ठीक है, ऐसे अच्छे से टेप मार देंगे ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो, ठीक है दोस्तों। इसे हम चाहे तो यहाँ भी डायरेक्ट डाल सकते थे, पर वो स्क्रू खुल नहीं रहा था, इसकी वजह से हमने इस जगह पे टाइट किया है इसको, ये टेप मार दे, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। ये हो गया एक सिरा हमारा, ये चला गया, ठीक है। अब एक सिरा जो हम है दोस्तों यहाँ पे, सॉरी इसको खुल गया है, स्क्रू डाला हुआ था, ये दे देंगे, ठीक है। ये हो गया दोस्तों, ठीक है। देख सकते हैं इसका जो वायरिंग है ये कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। series board हम लोग आज बनाएंगे। ये हमारा फेज एरिया है, फेज का वायर इनपुट हुआ है इसमें, और यहाँ से आउट होते हुए ये सॉकेट में दिए हुए हैं, ठीक है। एक ये जो वायर है हमारा सॉकेट का न्यूट्रल, ये डायरेक्ट हमने इसमें होल्डर के थ्रू से दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों, ये देख सकते हैं, ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, चेक करेंगे, ठीक है। तो चेक करने के लिए हम इसको पहले इसमें सॉकेट पे डाल कर लेंगे, सेट कर लेंगे इसको। तार हमारा यहाँ पे ये है तो हम इसको ऐसे रहने देंगे, ठीक है। ये हमारा रेडी हो गया, ठीक है। अब ये जो तार जो बच रहा है दोस्तों, एक ये तार और एक ये तार, ठीक है, ये दोनों को हम इसमें लाइन इन कराएंगे। मेन जो लाइन होता है हमारा दोस्तों उसे हम देंगे, ठीक है। तो हमारे पास बोर्ड है एक अवेलेबल, हम इस पर लाइन दे दे रहे हैं।
और एक तार लेंगे दोस्तों इस प्रकार से कुछ, ठीक है, इससे हम लोग चेक करेंगे, यानी जो भी आपका उपकरण रहेगा दोस्तों, फैन उनका वायर का जो भी रहेगा, ठीक है, अब चेक करना है कि कैसे ख़राब है, तो हम इसको डायरेक्ट यहाँ पे एक पॉइंट इधर देंगे, एक पॉइंट इधर देंगे, ठीक है। देखिए ये हमारा जो बल्ब है ये ग्लो कर रहा है, ठीक है, ये देख सकते हैं दोस्तों, लाइट जो है हमारा ग्लो कर रहा है शॉर्ट करने पर, ठीक है, यानी ये सीरीज बल्ब जो है हमारा बोर्ड जो है रेडी हो गया। ये स्विच अगर हम काट देंगे, ये देख सकते हैं, तो ये लाइट नहीं ग्लो करेगा, ये काम नहीं करेगा, ठीक है, ये देख सकते हैं। अब जैसे स्विच देंगे ये लाइट ग्लो करेगा, ठीक है, ये देख सकते हैं, तार छोड़ रहा है, थोड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है, ये देख सकते हैं स्विच कटे काट दिया, ठीक है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम बहुत ही आसान तरीके से जो है आ, series board बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आज का हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे हर वीडियो को आप पूरी तरह से वॉच करें, अच्छे से देखें, और वीडियो को दोस्तों अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आप तक हमारा जो वीडियो रहेगा वो पहुंचेगा, ठीक है, और आप उसे देख के अच्छा खासा अर्निंग और अच्छे खासे नॉलेज ग्रहण कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, thank you.